एक गारंटी ये है कि दिल्ली के अंदर आवारा पशुम की एक बड़ी समस्या है आप देखें दिल्ली के अंदर जितने कूड़े के खते हैं वहाँ पे गव माता कूड़ा खाती हुई नजर आती है जबकि गव माता की सही जगए है कि उनको गव शालाओं के अंदर रखा जाए वहाँ पे उनको हरा चारा दिया जाए तो दिल्ली सरकार जितने भी आवारा पशुव हैं खास तोर पे गाय हैं और गव उंच हैं उन सब को पालने के लिए आधुनिक गव शालाए बनाएगा नगर निगम में आने के बाद आम आदमी पार्टी ये गव शालाओं को बनाएगी जहां पे इन सब को रखा जाएगा और अच्छा अहार दिया जाएगा दूसी समस्या है बंदरों की ये समस्या सुनने में लगता है कि ये छोटी समस्या है मगर आप किसी भी कॉलनी के अंदर आप चले जाएं खास तोर पे दक्षिन दिल्ली की बड़ी से बड़ी कॉलनी में आप चले जाएं तो वहाँ पे काउंस्लरों के सामने सबसे जादा समस्या जो रखी जाती वो ये बंदरों की बंदर लोगों की छटों पे आ जाते हैं चतों से पानी की टंकी के अंदर गर्मी के मौसम में कूद कर नहा करने कर जाते हैं बाद में पता चलता है कि उनकी पानी की टंकी के अंदर बंदर नहा के गए हैं अंदर कमरों के अंदर आके फ्रिज खोल कर फ्रिज में से समान लेके भाग जाते हैं छोटे छोटे बच्चों के उपर अटाक कर देते हैं तो आम आजबी पार्टी का वादा है कि हम सत्ता में आने के बाद इनको इनके नेचुरल हैबिटेट में जैसे असोला में है और भी कई नेचुरल हैबिटेट है वहाँ पे इनको दुबारा से रखा जाएगा और वहाँ पे इनके खाने का आहार का इंतिजाम किया जाएगा ताकि इनको जो है अपने नेचुरल हैबिटेट से बाहर ना जाना पड़े तीसरी बड़ी समस्या है आवारा कुत्तों की यह हम सब जानते हैं कि पिछले 15 साल से MCD कहती है कि वो कुत्तों को स्टेरिलाइज करती है उनको स्टेराइल करने के लिए करोण रुपे MCD खर्च करती है मगर फिर भी हर साल आप देखते हैं कुत्तों की अबादी बढ़ रही है और कई जगे यह जो डॉग्स हैं स्ट्रीट डॉग्स हैं यह लोगों को अटाक करते हुए भी नजर आते हैं क्योंकि इनको भोजन नहीं मिलता भूके होते हैं चिड़चिड़े होते हैं जनसंख्या लगातार बढ़ रही है हर कॉल्नी के इंडर दो ग्रूप हैं कुछ पशु प्रेमी है और कुछ कहते हैं कि इनको हमारे कॉल्नी से हटाओ तो दिल्ली सरकार स्ट्रीट डॉग्स के विशे में कि एंसीडी से कई वर्षों से बात करती है दिल्ली विधान सभा के अंदर इसके चर्चा भी हुई मगर एंसीडी को कोई शौक नहीं है कि इसके अंदर कोई काम किया जाए तो जब हम लोग नगर निगम के अंदर आएंगे तो हम एक ऐसी मुहिम चलाएंगे जिसमें इन स् इसकी केंपेँड चलाएंगी और एंजी अस से टायर किया जाए कि एंजी जो है विंस्ट्रीट डॉंस को अपने यह पालने और इन अ lots देखबाल के लिए पैसा जो है वह एंसीडी दिया करेगी इन एंजी उसको ताकि इन लोग इन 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 स्ट्रीट डॉक्स को पर्याप्त खाना मिले एंजी उस और वहां के लोगों से इन्हें प्यार मिले और स्ट्रीट के ओपर जो लोग दरते हैं जो लोग इनसे परिशान हैं वो परिशानी भी पूरी हो जाए मैं एक और केंपेइन की शुरुआत का एलान आज करना चाहता हूं हम जब mcd में आएंगे तो इसको बड़े लेवल पर mcd द्वारा इसको पुश किया जाएगा कि यह जो देसी नसल के कुत्ते हैं लोग इनको अड़ौप्ट करें लगे यह हमारे मित्र हैं इनके पास देसी कुत्ते हैं और इनके यह यह देसी जो डॉग्स हैं यह छोटे छोटे देसी जो नसल है इसके बच्चे हुए हैं और हम MCD की तरफ से सरकार में आने के बाद ये मुहिम चलाएंगे Be Indian, Adopt Indian आप भारतिये हैं तो भारतिये नसल के कुत्तों को अपने घर में जगे दीजिए इन विचारे देशी नसल के कुत्तों को भी हमें जो है घर देना चाहिए कि हम विदेशी नसलों को तो बहुत पालते हैं और हमें उनसे कोई दिक्कत नहीं है विदेशी नसलों को भी पालिए मगर देशी नसलों की भी आप थोड़ी सी चिंता कीजिए जब हम देशी हैं भगवान ने हमें देशी बनाया है तो हमारे देशी नसल के कुत्तों से जो है इतनी जो है दूरी ठीक नहीं है एक और दिखाना और सबसे अच्छी बात जो विदेशी नसले है तो एक दो रंग में आती है हमारी जो देशी नसले है आप देखो एक ही जो फीमेल डॉग होती है वो कई रंगे पपीज देती है लाल, भूरे काले और हमारे आप तो नाम रखने में भी ज़्यादा कश्णी होता जो काला हुआ उसको कालू जो भूरा हुआ उसको भूरा जो लाल हुआ उसको लालू तो ये जो है आज हम सिर्फ अपनी तरफ से चला रहे मगर इस मुहिम को जो है हम लोग MCD की तरफ से चलाएंगे कि NGOs इनको अड़ाप्ट करे और इंडिविजूल्स इनको एड़ाप्ट करे और NGOs को पैसा देगी MCD की इन बचारे देशी नसल के कुत्तों को अपना घर बिल सके बहुत बहुत धन्यवाद